Hello everyone, welcome back to my channel Srishti Creative Ideas hair and beauty tips. आज के वीडियो में सबसे पहले तो आप लेंथ देख लो, हेयर की लेंथ कैसी है, बालों की साइन कैसी है, बालों को काला कैसे करना है, बालों को लंबा कैसे करना है। बहुत सारे कमेंट आते हैं और उन्हीं सारे कमेंट का जवाब मैं आप सबके साथ शेयर करती रहती हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखो, अगर आपको बालों की चमक बढ़ानी है उसका वीडियो है चैनल पर, अगर आपको बालों को लंबा करना है उसका भी वीडियो है चैनल पर, और जिनको अपने बालों को काला करना है, जड़ों से काला करना है, बाल उगाने हैं, वो सारी चीज़ों के वीडियोस जो हैं वो मैंने अपने चैनल पर अपलोड करके रखे हैं। आप एक बार चैनल पर विजिट कीजिए और वहाँ पर आपकी पसंद के हर टाइप के वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो आज मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि क्या आपको मेरे लंबे वीडियो से परेशानी है? देखिए, यूट्यूब पे काम करने का एक तरीका होता है, उस तरीके के हिसाब से ही मुझे काम करना होता है। अगर मैंने ज़रा सा भी एक दो इंच इधर उधर किया तो बहुत मुसीबत हो जाती है मेरे लिए। इसी वजह से यहाँ पर मुझे यूट्यूब के हिसाब से ही काम करना होता है। तो चलिए, आज का वीडियो बहुत ज़्यादा कमाल का होने वाला है, क्योंकि आज एक ऐसी रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो बहुत तरीके से आपके लिए काम की होने वाली है, काम की साबित होने वाली है। आपने अपने बालों पर बहुत कुछ लगा कर देख लिया है, लेकिन आपके बाल काले होने का नाम नहीं ले रहे हैं, बाल बहुत तेज़ी से झड़ रहे हैं, जिनको आप स्टॉप करने की कोशिश कर रहे हो कि मेरे बाल झड़ना बंद हो जाए, लेकिन कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। आप लगातार कोशिश करते जा रहे हो, बदल बदल कर ऑयल लगाते हो, शैम्पू लगाते हो, फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो, बहुत से लोगों के फ्रंट से हेयर गायब हो जाते हैं, बहुत सौ की स्कैल्प दिखने लगती है, मांग चौड़ी हो जाती है, और बहुत सौ की लेफ़्ट या राइट की तरफ से इस तरह से बाल जो हैं वो झड़ जाते हैं। मार्केट का सब कुछ करके देख लिया, लेकिन कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो मूव ऑन कीजिए होम रेमेडीज़ पर, जो मेरे चैनल पर बहुत सारी है। चलिए, आज मैं आपके साथ एक कमाल की रेमेडी शेयर करती हूँ। यहाँ पर मैंने एक खाली बर्तन ले लिया, आप कुछ भी ले लो, कटोरी कटोरा जो जिसके पास हो वो ले लेना। और आज की रेमेडी चार पांच तरीके से आपके हेयर पर वर्क करने वाली है। सबसे पहले तो यहाँ पर ये आपके बालों का जो हेयर फॉल है उसे बंद करेगी, आपके बालों को काला करने में हेल्प करेगी, आपके बालों को उगने में हेल्प करेगी। उगने के लिए यहाँ सबसे पहले मैंने लिया है जिंजर इसेंशियल ऑयल। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर जो अदरक होता है उसका जूस ले सकते हो, आधा चम्मच के करीब अदरक को पीस लो या उसे कद्दूकस कर लो और उसमें से एक चम्मच जो जूस निकलेगा वो निकाल लो, ठीक है। रेमेडी जो है बहुत कम मात्रा में इसलिए बनाती हूँ क्योंकि ये मुझे खुद को अप्लाई करनी होती है। मेरे घर में कोई इतने ढेर सारे आदमी नहीं है या इंसान नहीं है या लोग नहीं है जिनके हेयर पर मैं ये सब लगा कर आपको दिखाऊँ। तो आज की रेमेडी में मैंने ये सेकेंड ऑयल जो लिया है, तिल का तेल लिया है। पिक में लगाने की कोशिश करूँगी, ध्यान से सुना करो, सब कुछ मैं वीडियो में बताती हूँ, फिर भी आप कमेंट करके दोबारा तिबारा वही मुझसे पूछते हो। अब यहाँ पर मैंने जो थर्ड वाला ऑयल यूज़ किया है, ये है हमारा tree tree essential oil. Essential oil है, सारी चीज़ों का लिंक डिस्क्रिप्शन में होता है, एक बार डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक किया कीजिए। इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है बादाम का तेल किसी भी कंपनी का बादाम का तेल ले सकते हो। ये मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने इसकी क्वांटिटी जो है वो थोड़ी सी बढ़ा ली है, क्योंकि ये जो ऑयल है बहुत महंगे आते हैं और महंगे आने की वजह से ही, क्यों महंगे आते हैं, क्योंकि इनकी गुडनेस बहुत ज़्यादा है, इसी वजह से महंगे आते हैं और इसी वजह से हमें इनको बनाकर वेस्ट करना नहीं है। मेरा काम है हफ्ते में आपको तीन रेमेडी देना, तो तीन रेमेडी अगर मैं हफ्ते में दूंगी तो उसके लिए मुझे अलग अलग चीज़ें आपको बनाकर दिखानी होंगी। अगर मैं यही ऑयल बोतल भर के बनाऊँ तो मैं एक बार यूज़ करूँगी, उसके बाद मुझे यूज़ करने का मौका ही नहीं मिल पाएगा, तो मेरी तो मेहनत बेकार हुई और मेरे पैसे भी बेकार हो गए। इसीलिए वजह से मैं कम मात्रा में चीज़ें बनाती हूँ ताकि मैं उसको यूज़ करूँ और आप सबको वीडियो दिखा सकूँ। इसके बाद लास्ट में मैंने यहाँ पर डाला है विटामिन ई का कैप्सूल, जो आपके बालों को हंड्रेड परसेंट काला करने में, लंबा करने में और ग्रो करने में हेल्प करता है। जिनकी भी ये सारी परेशानियां हैं वो सारी चीज़ें इस ऑयल को यूज़ करने से काफ़ी ख़त्म हो जाएगी। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ होती है आपकी हेयर फॉल के लिए, वो होता है डैंड्रफ। अगर आपके सर में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है उसे ख़त्म करने के लिए मैंने यहाँ पर टी ट्री इसेंशियल ऑयल डाला है। अगर आपको किसी भी इसेंशियल ऑयल की गुडनेस अच्छे तरीके से जाननी हो कमेंट करना, मैं ज़रूर बताऊंगी, अलग से एक वीडियो शेयर कर दूंगी। हालांकि मेरे पास काफ़ी सारे रिक्वेस्ट इकट्ठा हो चुकी है जिन पर मैं काम करूँगी और आप सबके पसंद की जो वीडियो है वो आप सबको ला कर दूँगी। आज का ऑयल मैंने अपनी बेटी के हेयर पर लगाकर आपको दिखाना है, क्योंकि इसके हेयर में मुझे लग रहा है डैंड्रफ। लेंथ मैंने इसकी आपको पहले ही शो कर दी है। आज से अगर आप दो साल पहले जाओ तो इसके हेयर आप बिलीव नहीं करोगे। शुरुआत में मेरे चैनल पर जाकर देखना, इसके जो हेयर हैं वो बॉय कट थे। धीरे धीरे करके मैंने ये जो खुद की रेमेडी है मैं अपने चैनल पर दिखाती हूँ, वही मैंने इसके सर पर यूज़ किया और आप देख सकते हो इसकी लेंथ कितनी है। वीडियो के शुरुआत में ही मैंने आपको इसकी लेंथ दिखा दी थी। और हम अपने घर में सिर्फ शैम्पू यूज़ करते हैं, बाकी कंडीशनर वगैरह हम कुछ नहीं यूज़ करते हैं। जो मैं ऑयल वगैरह बनाती हूँ, पैक बनाती हूँ, सीरम बनाती हूँ, वही बेटी के सर पर भी अप्लाई करती हूँ। जैसे कि मैंने टोनर बनाया या टोनिक बनाया, वही यूज़ करती हूँ। डाई अगर मैंने बनाई है तो वो सिर्फ मैं या मेरे हस्बैंड यूज़ करते हैं, बाकी ऑयल मैं बेटी के सर पर यूज़ करके आपको दिखा देती हूँ। तो ऑयल को जब भी आप बनाते हो आपको रूट में अच्छी तरीके से लगाना है। एंड में अगर बच जाए तो आप उसको यूज़ कर सकते हो लेंथ में, बट आपको सबसे पहले स्कैल्प में ध्यान देना चाहिए। अगर आपकी स्कैल्प से आपके बाल जो हैं वो उनकी रूट जो है वो स्ट्रॉन्ग हो जाएगी तो आपका हेयर फॉल तुरंत बंद हो जाएगा। रेमेडी इतनी कमाल की है कि आपने अगर इसको जम कर लगभग एक से दो महीने यूज़ कर लिया तो आपको इसका रिजल्ट जो है वो मिलना स्टार्ट हो जाएगा। इवन पंद्रह दिन में ही आपको फ़र्क पता चलना स्टार्ट हो जाएगा। तीन महीने के लिए कोई भी कोर्स होता है, अगर आपने तीन महीने पूरा कोर्स कर लिया तो आपकी जो प्रॉब्लम है, जो समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी, जड़ से ख़त्म हो जाएगी। फिर आप उसको कुछ दिन के लिए बंद कर सकते हो, मतलब कि आपने पंद्रह दिन बंद कर दिया, एक महीना बंद करके दिया, उसके बाद कोई दूसरी रेमेडी यूज़ कर सकते हो। जड़ से काले बाल करने हैं उसके लिए अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, वो देख सकते हो। बालों को लंबा करना है उसके लिए अलग प्लेलिस्ट है, वो देख सकते हो। मतलब सारी चीज़ों के लिए मैंने सब कुछ बनाकर रखा है, आप मेरे चैनल पर जाकर एक बार देख सकते हो। तो मैंने कहीं पर भी वीडियो को पॉज नहीं किया है या फिर मैंने स्किप नहीं किया है। जो मैंने किया है, जो मैंने करा है, वही आप सबके साथ यहाँ पर शेयर कर रही हूँ। बहुत से लोगों को परेशानी है कि हम लंबे वीडियो बनाते हो, बहुत बोलते हो, बहुत बताते हो।
तो डियर, मैं आप सबसे बोलना चाहती हूँ कि मेरा काम है बोलना, मेरा काम है बताना। अगर आपको मेरी बातें अच्छी नहीं लग रही तो आप वीडियो को स्किप करके देख सकते हो, आपकी मर्जी। अगर आपको सिर्फ रेमेडी से ही फ़र्क पड़ता है, मतलब कि आप सिर्फ रेमेडी ही चाहते हो, तो रेमेडी आपको वीडियो में मिल रही है, आप रेमेडी देख लो, आगे की बातें मत सुनो। तो देखिए, हमने ऑयल जो है अच्छी तरीके से लगा लिया है, रूट में भी लगा लिया है। अब जो बच गया था थोड़ा सा उसको मैंने लेंथ में लगा दिया है। अब अच्छे से मसाज कर लेंगे कम से कम पाँच से सात मिनट तक। पाँच से सात मिनट तक मसाज करने के बाद या तो अपने बालों की आप चोटी बनाया करो या उसका जोड़ा बना दिया करो। और जब भी इस तरह का कोई ऑयल यूज़ करते हो, या तो आपको एक दिन पहले लगाना है, रात को लगा लो, ओवरनाइट रखो, नेक्स्ट मॉर्निंग उठकर आप शैम्पू कर सकते हो। या फिर जिनके पास टाइम की कमी है वो एक से आधा घंटे के अंदर अपने बालों को वॉश कर सकते हैं। हफ्ते में कम से कम इस तरह के ऑयल जो मैं अपने चैनल पर आपको बताती हूँ, हफ्ते में दो बार कम से कम यूज़ करना चाहिए। अब ये देखो, सामने के जो फ्रंट हेयर मैं आपको दिखा रही हूँ ना, ये इसके बेबी हेयर है। तो वॉश करने के बाद आपने जो मैंने वीडियो की शुरुआत में ये क्लिप ऐड की थी ना, वो वॉश करने के बाद की थी। अगर वो आपको पसंद आ गई हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपने ये ऑयल कब यूज़ किया है या कब यूज़ करने वाले हो और इससे आपको क्या बेनिफिट मिला है। तो इस तरह से जब भी मैं कोई ऑयल बनाकर यूज़ करती हूँ, चाहे अपने हेयर पर चाहे बेटी की हेयर पर, तो हम इस तरह से रोल कर लेते हैं बालों को और उसके बाद जब हमारा टाइम पूरा हो जाता है तो हम बालों में शैम्पू कर लेते हैं। तो अब देखिए, ये मैंने एक छोटी सी क्लिप सूट की थी, वो मैं आपको दिखाती हूँ। लेंथ आप देख सकते हो, शाइन आप देख सकते हो। लाइटिंग की थोड़ी सी प्रॉब्लम है क्योंकि घर में सिर्फ एक ही ट्यूबलाइट है जो जल रही थी और यहाँ पर मैंने फ्लैश लाइट वगैरह जो है वो भी नहीं ऑन कर रखी थी। वीडियो अच्छा लगा तो फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आपके पास टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन जाते रहे, आप हमारा वीडियो देख सको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for.